अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स फ्रेंड्स कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ आप लोग खुश होंगे, खैरियत से होंगे। फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए baigan की रेसिपी लेकर आई हूँ। स्टफ़ baigan, Bharwa Baigan बहुत ही टेस्टी बनता है फ्रेंड्स। इसको बनाने में कोई भी झंझट नहीं है, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही आसान रेसिपी लेकर आई हूँ। इसके लिए हमने एक टमाटर, एक प्याज और हाफ़ के जी baigan लिया है। तो सबसे पहले baigan को कट करके पानी में डाल देंगे। देखिए इस तरीके से कट करेंगे, अंदर का चेक भी हो जाएगा कि सड़ा हुआ है या कीड़ा है कि नहीं, वो भी चेक हो जाएगा। और कट करके डाल देना है पानी में। एक टमाटर और प्याज को हमने पेस्ट बना लिया है बिना पानी डाल के, पानी नहीं डालना है। अब इसमें हम धनिया पाउडर डाल देंगे, हल्दी पाउडर डाल देंगे, लाल मिर्च पाउडर, काली मिर्च पाउडर, ज़ीरा पाउडर, आमचूर पाउडर, नमक डाल देंगे। नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें, अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालेंगे। लहसुन पेस्ट डाल देंगे। इन सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे। देखिए मसाला में पानी बिल्कुल भी नहीं, हमने जो प्याज और टमाटर पीसा था उसमें पानी नहीं डाला था, इसी तरह पीस लिया। देखिए इसे पतला नहीं करना है, वही आलू सॉरी आलू प्याज और टमाटर का जो पेस्ट हमने बनाया था उसी में जो थोड़ा सा मसाला डाल देंगे तो इस तरीके से पेस्ट होना चाहिए, ज़्यादा पतला नहीं होना चाहिए। अब सारे baigan को हमें पानी से निकाल लेना है। देखिए हमने निकाल लिया। अब इसे मसाला से स्टफ़ करना है। इसमें हमें मसाला डालना है बीच में। देखिए इस तरीके से चम्मच के हेल्प से हमें मसाला अच्छे से अंदर में भर लेना है। तो सारे पीसेस में इस तरीके से भर लेंगे। देखिए हमें स्टफ़ करने के लिए अलग मसाला, फिर वो ग्रेवी के लिए अलग मसाला नहीं, सेम ही मसाला में हमारा दोनों चीज़ हो जाएगा। बस ध्यान रखिएगा जब हम प्याज और टमाटर पीसेंगे तो उसमें पानी नहीं डालना है। जो प्याज और टमाटर में जो पानी निकलेगा उसी में हमें मसाला डाल देना है। तो इस तरीके से हमारा मसाला का पेस्ट बन के रेडी हो जाएगा। तो हमने सारे baigan को स्टफ़ कर लिया, जो मसाला बचा है अब उसे हमें भूनना है। तो एक कढ़ाई में हमें तेल डाल देना है। हमने यहाँ सरसों तेल का इस्तेमाल किया। तेल जब गर्म हो जाएगा तो उसमें एक छोटा चम्मच सरसों डाल देंगे। सरसों जब चटक जाएगा तो जो मसाला बचा हुआ था उसे डाल देना है और उसे ज़्यादा भूनना नहीं, बस थोड़ा देर एक मिनट के लगभग फ्लेम पे रखना है आपको। देखिए इस तरीके से। उसके बाद जो baigan हमने स्टफ़ करके रखा था उसे कढ़ाई में डाल देना है मसाला में। सारे baigan के पीसेस को मसाला में डाल देना है। अब यहाँ से कोई टेंशन नहीं है, अब बस पकाना है, गलाना है। तो फ्लेम कर देंगे मीडियम और ढक के ही मीडियम फ्लेम में पकने देंगे। फ्लेम आप अपने हिसाब से मीडियम फ्लेम या लो फ्लेम कर सकते हैं। और इसे थोड़ी थोड़ी देर में खोल खोल के चला देंगे, टर्न करते रहेंगे ताकि एक साइड वो ज़्यादा ओवर कुक ना हो। तो दो चार मिनट के बाद बाद खोल के हमें इसे थोड़ा टर्न कर देना है। देखिए इस तरीके से हमें घुमा घुमा देना है।
तो इसी तरीके से हम इसे तैयार करेंगे, बहुत ही टेस्टी बनता है फ्रेंड्स। तो इस प्रोसेस से आप एक बार ज़रूर Bharwa Baigan ट्राई कीजिए। उम्मीद करती हूँ आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगा। इसको बनाने में कोई झंझट नहीं है, बहुत ही आसानी से बन जाता है और बहुत ही डिलीशियस बनता है। तो देखिए इस तरीके से देखिए एक साइड का कलर चेंज हो गया है, तब अब इसे हमें टर्न कर देंगे। देखिए अब baigan इस तरीके से हम जब ढक के बनाएंगे तो वो अच्छे से गल जाएगा, अंदर तक बहुत ही अच्छे से गल जाता है। तो इसे फिर से ढक देंगे और दूसरे साइड भी अच्छे से इसे पकने देंगे। देखिए हमारा टेस्टी सा Bharwa Baigan बन के रेडी हो गया है। baigan अच्छे से गल गया है। तो जब तक baigan गलेगा हमें फ्लेम लो करके या मीडियम फ्लेम में ही इसे पकाना है। फ्लेम हाई नहीं रखेंगे, नहीं तो हाई फ्लेम में मसाला तुरंत जल जाएगा और baigan गलेगा भी नहीं। तो हमारा baigan रेडी हो गया है। इसे डिश आउट करते हैं, इसे सर्व कीजिए, बहुत ही टेस्टी लगता है। जब सर्व करेंगे तो इसके ऊपर आप हरा धनिया डाल दीजिए, उससे देखने में बहुत खूबसूरत लगेगा। तो देखिए इस तरीके से कितना टेस्टी लग रहा है ना। तो इस प्रोसेस से आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए और कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसा लगा। फ्रेंड्स देखिए आपको ये चेक करवाती हूँ कितने अच्छे से गल गया और मसाला एकदम अच्छे से अंदर में है। Thank you friends for watching the video.